हेलो, मैं Sunita Singh, welcome back in Payas kitchen. और आज मैं बना रही हूँ आटे का paneer tikka pizza. जी हाँ, बिल्कुल हेल्दी pizza जिसमें भरपूर सब्जियाँ होंगी और मैदा की जगह यूज़ करूँगी मैं आटा। तो सबसे पहले हम ईस्ट को फर्मेंट करेंगे, तो उसके लिए हम यहाँ पे लेंगे आधा कप ल्यूकवार्म वाटर और उसमें ऐड करेंगे एक टीस्पून शुगर। और जब तक वो पानी में अच्छी तरह से मेल्ट ना हो जाए तब तक उसको हम चलाते रहेंगे। और उसके बाद में फिर ऐड करेंगे एक टीस्पून इंस्टेंट ड्राई ईस्ट। ये जो ईस्ट होती है ना, ये बहुत जल्दी एकदम से फर्मेंट हो जाती है। और हमें बस ध्यान इतना रखना है कि पानी हमें ज़्यादा ना गर्म लेना है और ना ही रूम टेम्परेचर पर लेना है, यानी कि हल्का सा कुनकुना पानी लेना है। अब इसको हम 10 से 15 मिनट के लिए इसी तरह से ढक के रख देंगे। अब देखिए 15 मिनट के बाद इसमें हल्के हल्के झाग ऊपर आ गए हैं, यानी कि जो ये ईस्ट है इसने अपना काम करना शुरू कर दिया है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक चलनी लेंगे और चलनी में हम एक कप गेहूं का आटा डालकर छान लेंगे और अच्छी तरह से ईस्ट में मिला लीजिए। और इसे मिलाते समय हम लगभग दो टीस्पून ऑयल लेंगे, जो थोड़ी थोड़ी देर में हाथ में डालते हुए इसको गूंदेंगे, क्योंकि ये इसमें ईस्ट पड़ा हुआ है तो ये बहुत ज़्यादा चिपचिपा बनेगा, हाथ से चिपक जाएगा बुरी तरह से। तो इसको छुड़ाने के लिए ज़रूरी है कि बार-बार हम अपने हाथ पर उसी ऑयल को लें और इसको इस तरह से गूंद लें। अब हम क्या करेंगे, काउंटर टॉप पर थोड़ा सा ऑयल ग्रीस करेंगे और वहाँ इसको स्ट्रेच करेंगे और फोल्ड करेंगे। ये वाला जो मेथड है ये बहुत ज़रूरी होता है करने के लिए। इससे क्या होता है, हमारा जो डो होता है ना बहुत सॉफ्ट और लचीला बन जाता है। अब थोड़ी देर इसको इस तरह से पटकेंगे और ध्यान रखना है कि लगातार हमें इसमें ऑयल डालते रहना है। यहाँ देखिए हमारा पिज़्ज़े का डो बिल्कुल बनकर तैयार हो गया है, एकदम स्मूथ हो गया है। अब क्या करेंगे, अब जो इस बाउल में हमने इसको मिक्स किया था ना, उसी में हम ऑयल लगाएंगे और इसको इस तरह से चारों तरफ से ऑयल से ग्रीस कर देंगे और इसको कम से कम एक घंटे के लिए ढक कर रूम टेम्परेचर पर रख देंगे, या फिर ऐसी जगह जहाँ एसी या कूलर ना चल रहा हो। तो अब इतनी देर में हम दूसरी तैयारियां कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने लिया है, क्योंकि हम बना रहे हैं paneer tikka pizza, तो इसके लिए मैंने यहाँ पे 200 ग्राम पनीर लिया है, जिसको मैरिनेट करने के लिए मैंने एक टीस्पून भुने हुए ज़ीरे का पाउडर और एक टीस्पून रेड चिली पाउडर, एक टीस्पून गार्लिक चिली सॉस और हाफ टी स्पून डाली है मैंने इसमें ब्लैक पेपर जो पिसा हुआ है या कुटा हुआ है। अब इसको अच्छी तरह से हम डालकर इसको टॉस करते हुए सारे मसालों को अच्छी तरह से मिला लेंगे। मैंने यहाँ टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक भी डाला है और थोड़ा सा मैंने यहाँ पे लिया है मस्टर्ड ऑयल। पनीर टिक्का में मस्टर्ड ऑयल का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है।
अब यहाँ पर हम बना रहे हैं गार्लिक बटर। तो इसके लिए मैंने चार गार्लिक को बहुत अच्छी तरह चॉप कर लिया है या क्रश कर लिया है और उसमें मैंने एक बड़ा चम्मच भर के बटर डालकर मेल्ट करके रख दिया है। यह हमारा गार्लिक बटर तैयार हो गया है। मैंने यहाँ दो मीडियम साइज़ की प्याज, दो मीडियम साइज़ के टमाटर और एक कैप्सिकम को स्क्वायर शेप में काट करके रख दिया है। तो हमारे यहाँ पिज़्ज़ा की सारी तैयारियाँ हो चुकी हैं। अब एक घंटे के बाद हम डो को देख लेते हैं इसके क्या हाल चाल है। तो यहाँ हमारा डो पूरी तरह से फूल के डबल ट्रिपल हो गया है। अब क्या करेंगे, हम एक पंच से इसकी सारी एयर को निकाल देंगे और इस तरह इसमें थोड़ा सा बटर लगाते हुए इसको एक बार हल्का हल्का सॉफ्ट होने तक गूंथ लेंगे। बस हमें ध्यान रखना है कि हमें इसमें ज़ोर ज़ोर से हाथ नहीं चलाना है, यानी कि इसको ज़ोर ज़ोर से नहीं दबाना है। इससे क्या होगा, इसमें जितने भी एयर पॉकेट्स बने हैं वो सारे फूट जाएंगे और हमारा जो पिज़्ज़े का बेस है ना वो सॉफ्ट या फिर फूलेगा नहीं। तो देखिए इस तरह से मैंने यहाँ इसको बटर से मिलाकर पूरी तरह से रख दिया है। अब पिज़्ज़ा बनाने से पहले हम क्या करेंगे, जो जिस भी चीज़ में हम पिज़्ज़ा को बेक करेंगे उसको प्रीहीट होने के लिए रख देंगे। तो मैंने यहाँ दो pizza बेस बनाए हैं, एक को बनाऊंगी मैं कढ़ाई में और एक को बनाऊंगी कन्वेक्शन में। तो मैंने कन्वेक्शन भी गर्म होने के लिए रख दिया है और कढ़ाई को भी मैंने स्लो आंच पर 10 मिनट के लिए प्रीहीट होने के लिए रख दिया है। उसी तरह को कन्वेक्शन को भी मैंने 10 मिनट के लिए 200 डिग्री टेम्परेचर पर प्रीहीट होने के लिए रख दिया है। अब हम क्या करेंगे, इस डो के दो इक्वल पार्ट बना लेंगे और इस तरह इसको नीचे को फोल्ड करते हुए एक सॉफ्ट सा इस तरह से डो बनाकर यानी कि लोई का शेप देंगे उसको। अब हम कोई भी स्टील की थाली, प्लेट या फिर बेकिंग ट्रे लेंगे और उसमें जो हमने गार्लिक बटर तैयार करके रखा था ना, उसको दो टीस्पून भर के इसमें इस तरह से स्प्रेड कर देंगे, ताकि जो हमारा बेस है ना उसमें बहुत अच्छी गार्लिक की खुशबू आए, क्योंकि जो हमारा पिज़्ज़ा होता है उसमें गार्लिक बटर बहुत अच्छा लगता है। तो मैंने एक यहाँ पर स्टील की प्लेट ली है, इसको भी इसी तरह नीचे से ग्रीस कर दिया है गार्लिक बटर से, और दूसरा मैंने बेकिंग ट्रे ली है, उसको भी इसी तरह से मैंने ग्रीस कर दिया है। अब बारी आती है कि हम अपना जो हमने डो तैयार किया था इसको मैंने एक सरफेस पे रख के, फ्लैट सरफेस पे रख के इस तरह से इसको हम हाथ से ही फैला लेंगे। हमें बेलन की ज़रूरत नहीं पड़ती है, बहुत सॉफ्ट होता है ये आटा। लेकिन अगर लग रहा है कि आपको थोड़ा सा कहीं से मोटा कहीं से पतला है, तब इसे आप हल्के हाथ से बेलन से इकसार कर सकते हैं। मतलब हम बहुत ज़्यादा दबा के नहीं बेलना है, हल्के हल्के हाथ से इकसार कर लेना है। और ये नीचे से ना चिपके इसलिए मैंने यहाँ पर मैदा डस्ट किया है। वैसे तो जो जहाँ पे पिज़्ज़ा बनता है वो लोग क्या करते हैं, मक्के का आटे को डस्ट करते हैं। इससे क्या होता है, जो बेस होता है बहुत क्रिस्पी बनता है। तो आपके यहाँ मक्के का आटा हो तो आप उसे भी ग्रीस सॉरी डस्ट कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे मैदा डस्ट किया है। अब मैंने बेकिंग ट्रे में इसको डालकर चारों तरफ से इस तरह से उंगलियों से किनारे की तरफ इसको मैंने फोर्स करते हुए फैला दिया है। और ताकि जो किनारे होते हैं ना पिज़्ज़ा के, वो थोड़े मोटे भी होते हैं, तो जो किनारे हैं यहाँ पे वो मोटे हो गए हैं और जो बीच वाला हिस्सा है वो हल्का सा पतला है। अब ये पिज़्ज़ा फूले ना, क्योंकि इसमें ईस्ट पड़ा हुआ है, ये बहुत ज़्यादा फूलता है, तो इसलिए हमने क्या करा है, इसमें फॉक से इसको होल होल कर दिए हैं सारे में, तो इसे फूलेगा नहीं। अब मैंने इस पर स्प्रेड किया है यहाँ पे पिज़्ज़ा सॉस और यहाँ पर चिली गार्लिक पेस्ट। एक चम्मच यहाँ पर मैंने भर के चिली गार्लिक पेस्ट लिया है और दो चम्मच भर के मैंने यहाँ पे पिज़्ज़ा सॉस लिया है। इसको बहुत अच्छी तरह से इस पर स्प्रेड कर देंगे। इन्हीं सारी चीज़ से पिज़्ज़ा में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। हम बच्चों को पिज़्ज़ा इसलिए नहीं खाने देते, एक तो वो महंगा बहुत आता है, ऊपर से अनहेल्दी होता है। तो हम पैसे दे के अनहेल्दी चीज़ खाने से अच्छा है कि हम घर में सस्ता और हेल्दी इसका वर्जन बनाएं। तो यहाँ आप इस तरह की पिज़्ज़े को बना के अपने बच्चों को आराम से खिला सकते हैं। इसमें ढेर सारी सब्जियाँ अपने हिसाब से डाल सकते हैं, पनीर डाल सकते हैं और आटे से बना सकते हैं। तो इसमें कुछ भी अनहेल्दी नहीं है। आप इस तरह से घर में पिज़्ज़ा बनाइए और बच्चों को खिलाइए, बच्चे भी खुश और आप भी खुश। तो इस तरह से मैंने यहाँ पे ढेर सारा इसमें मोज़रेला चीज़ डाल दिया है और सारी जो मैंने काट के रखे थे प्याज, टमाटर, शिमला मिर्च, इनको बहुत अच्छी तरह से इसमें डेकोर कर दिया है। और साथ में इसमें मैंने ढेर सारा पनीर डाला है ताकि ये हेल्दी रहे। और एक बार फिर से मैंने इसके ऊपर थोड़ा सा मोज़रेला चीज़ को फैला दिया है, क्योंकि इन्हीं सारी चीज़ों से पिज़्ज़ा खाने में टेस्टी भी लगता है। अब हम क्या करेंगे, जो किनारे हैं, वैसे तो जो सारा हमने बटर डाला था नीचे वो किनारों तक आ जाएगा, लेकिन फिर भी हम एक बार फिर से इसके किनारों पे सही से बटर को लगा लेंगे ताकि जो किनारे हैं वो हार्ड ना हो। हमारा यहाँ पर जो कन्वेक्शन है वो प्रीहीट हो चुका है। तो मैंने इसमें देखिए ये अब की मैं पहली बार ऐसा हो रहा है कि मैं हाई रैक पर पिज़्ज़ा बेक कर रही हूँ, वरना लो रैक पे करते हैं, अच्छा बनता है, लेकिन मैं ट्राई करके देख रही हूँ कि हाई रैक पर पिज़्ज़ा कैसा बनेगा। तो यहाँ पर मैंने जो टाइम है वो सेट कर दिया है 25 मिनट्स। अब 25 मिनट्स के बाद मैं इसको देखूँगी कि ये पिज़्ज़ा कैसा बना है। अब कढ़ाई में बेक करने के लिए हमने दूसरा पिज़्ज़ा भी उसी तरह से एकदम तैयार कर लिया है और कढ़ाई भी हमारी प्री हीट हो चुकी है, तो मैंने इसमें इसको फिट कर दिया है। अब देखिए 25 मिनट के बाद कन्वेक्शन वाला जो पिज़्ज़ा था उसका आप कलर देख सकते हैं, कितना ऊपर से क्रिस्पी और डार्क बना है ये। ये क्या है, मैंने जो हाई रैक पे रखा था ना उसकी वजह से ये ऊपर से ज़्यादा डार्क हो गया है। देखिए कितनी अच्छी तरह से फूला है ये, जो इसका बेस है बहुत अच्छा बना है।
क्रिस्पी भी बना है। तो कन्वेक्शन में बहुत अच्छी तरह से ये pizza बेक हुआ है। अब इसके हम जो ऊपर है वो स्प्रिंकल कर लेंगे चिली फ्लेक्स, ऑरिगेनो और pizza सीजनिंग। इसमें बहुत अच्छी खुशबू आती है। आपके पास जो हो आप उसको इसके ऊपर स्प्रिंकल कर सकते हैं, नहीं है आप उसको छोड़ सकते हैं। और ध्यान रखें कि जो pizza होता है वो pizza कटर से ही बहुत अच्छा कटता है, लेकिन मेरे पास इस समय pizza कटर नहीं है तो मैंने यहाँ पे इसको नाइफ़ से काटा है। थोड़ा सा काटने में ना pizza इधर उधर हो जाता है नाइफ़ से। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि जो इसका बेस है, आप देखिए इसका बेस, ये देखिए, ये मतलब जैसे मैदे का जो बेस होता है ना, एकदम से उसमें बहुत ज़्यादा एयर पॉकेट्स दिखाई देते हैं, ये इस तरह से नहीं बन पाता है क्योंकि आटे का होता है। लेकिन यकीन मानिए इसके टेस्ट में कोई ज़्यादा अंतर नहीं होता है और खाने में बहुत हेल्दी रहता है। चलिए अब देख लेते हैं हम कढ़ाई वाले pizza को। ये देखिए कढ़ाई में भी pizza ये 30 मिनट में बनकर तैयार हो गया है। 30 मिनट के बाद मैंने कढ़ाई से pizza निकाला है। बस इसमें क्या है, ऊपर से इतना जो डार्क कलर है वो नहीं आया है, लेकिन नीचे से ये वास्तव में बहुत क्रिस्पी और अच्छी तरह से बेक हुआ है। इसमें भी हम pizza सीजनिंग, चिली फ्लेक्स वगैरह को सारे स्प्रिंकल कर लेंगे और काट कर एंजॉय करेंगे। तो आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और अगर आपने अभी तक Payas Kitchen को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ Payas Kitchen को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलिएगा ताकि सारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। और कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।